जो party की अध्यक्ष है यानी Sonia Gandhi, जो लोग आतंकवादी के मारे जाने पर बाल्टी भरकर आंसू बहाकर रो सकते हैं तो वो अब mukhtar ansari को क्यों बचाने का काम नहीं करेंगे। उत्तर प्रदेश की सरकार ने बहरहाल पहले भी कहा था और आगे भी कहती रहेगी और करेगी भी ये काम कि जिन जिन लोगों ने हिंदुस्तान की जनता को नुकसान पहुंचाया है, जिन जिन लोगों ने, मैं कहूंगी, उग्रवादियों का काम करा है और आतंकवादी को बढ़ावा देने का काम करा है, उनको जल्द से जल्द सजा भी मिलेगी, चाहे Punjab की सरकार यानी Priyanka Gandhi Vadra, Rahul Gandhi और Sonia Gandhi जी की जो सरकार है, चाहे वो लोग चाहें या ना चाहें, mukhtar ansari को उत्तर प्रदेश की पुलिस को या सरकार को दे दिया ना, उस दिन बहुत सारे भांडे फूटेंगे Congress party के। जितने Congress के बड़े दिग्गज नेता इन्वॉल्व थे ना mukhtar ansari को बचाने के लिए, उसकी जेल में उसको सपोर्ट करने के लिए, उसको पैसा भिजवाने के लिए, उसका सारा समर्थन करते थे, जो पर्दे के पीछे से होता था, जिस दिन उत्तर प्रदेश की पुलिस सवाल करेगी ना mukhtar ansari से, तो वो चुटकियों में सवालों का जवाब देगा। और यही डर है विकास दुबे का भी, जितना समर्थन था समाजवादी party से, Congress party का, उसके लिए भी लोगों को यही डर था, इसीलिए वो चाह रहे थे कि वो पकड़ा ना जाए और उनको पॉलिटिकल नेताओं ने कुछ समर्थन भी दिया, चाहे सपा के हों चाहे Congress के हों। आज यही हो रहा है। और ये सिर्फ mukhtar ansari नहीं है, जितने लोग, जितने उग्रवादी और आतंकवादी जैसे लोग यहाँ जेल में बंद हैं ना, जिन्होंने ये काम करे, सबको बचाया जाएगा, क्योंकि इन्होंने जो कांड करे हैं, जो जनता को लूटा है, जितने इन्हें घोटाले घपले करे हैं, ये सब Congress की सरकार में हुए। अगर mukhtar ansari का एनकाउंटर कभी हो गया होता तो आप कहते हैं मुसलमानों की विरोध करती है, अभी विकास दुबे के साथ हो गया तो आप कह रहे हैं कि ब्राह्मण के साथ ऐसे करते हैं, कल आप दलितों के बारे में बोलेंगे, कभी आप जैन और बौद्ध, कभी आप सिख के बारे में बोल रहे हैं क्योंकि किसान आंदोलन चल रहा है। mukhtar ansari अगर गलत है और कल भागने को कोशिश करता है तो उसको भी मारा जाएगा। तो शर्म आनी चाहिए Congress party की सरकार को, जहां जहां भी है, और पूरी party को और अध्यक्षा को और इनके जो सो कॉल्ड अध्यक्ष भी हैं Rahul Gandhi जी को भी, कि ये निरंतर उन लोगों का समर्थन करते आए हैं जिन्होंने हिंदुस्तान में के विकास में अड़ंगे डाले।
मैम, mukhtar ansari को लेकर जिस तरीके से Congress की तरफ से राजनीति हो रही है, अब ये भी बात है कि यूपी पुलिस की तरफ से कई बार mukhtar ansari को रोपड़ जेल जो कि Punjab में वहां से लाने की कोशिश की गई, पर हमेशा बहाना बनाकर उन्हें सौंपा नहीं जाता उत्तर प्रदेश की पुलिस को।
कौन सी नई बात है? हमने शुरू से ही देखा है कि Congress party ने निरंतर उस काम को बढ़ावा दिया है जिसने हिंदुस्तान की मुखालिफत करी हो, जिन लोगों ने हिंदुस्तान के खिलाफ आवाज उठाई हो, उग्रवादी का रूप भेष धारण करा हो या फिर आतंकवादी हो, इन लोगों का समर्थन देने में Congress party सबसे अव्वल नंबर पर रही है। और ये तो हमने शुरू से देखा है, जो party की अध्यक्ष है यानी Sonia Gandhi, जो लोग आतंकवादी के मारे जाने पर बाल्टी भरकर आंसू बहाकर रो सकते हैं तो वो अब mukhtar ansari को क्यों बचाने का काम नहीं करेंगे। उत्तर प्रदेश की सरकार ने बहरहाल पहले भी कहा था और आगे भी कहती रहेगी और करेगी भी ये काम कि जिन जिन लोगों ने हिंदुस्तान की जनता को नुकसान पहुंचाया है, जिन जिन लोगों ने, मैं कहूंगी, उग्रवादियों का काम करा है और आतंकवादी को बढ़ावा देने का काम करा है, उनको जल्द से जल्द सजा भी मिलेगी, चाहे Punjab की सरकार यानी Priyanka Gandhi Vadra, Rahul Gandhi और Sonia Gandhi जी की जो सरकार है, चाहे वो लोग चाहें या ना चाहें, उनकी चुप्पी और उनका इस चीज को बचाना कहीं ना कहीं उनका ही भांडा फोड़ता है और ये जनता को दिखाता है कि उनका असली रूप क्या है। जो लोग ये दिखाते हैं कि वो हिंदुस्तान परस्त हैं, उनका ये नाटकीय प्रदर्शन शुरू से ही चलता आ रहा है और आज भी यही हो रहा है और आगे भी वो यही करेंगे। और मैं तो कह रही हूँ अच्छी बात है, अगर नहीं करेंगे तो जनता के सामने इनका काला चेहरा सामने कैसे आएगा।
मैम बात यह भी है कि जब सुप्रीम कोर्ट में ये मामला चल रहा है और अगली हेयरिंग तीन तारीख को है, मतलब तीन फरवरी को है, उसके बावजूद भी बार बार Punjab की पुलिस की तरफ से बहाना बना दिया जा रहा है और ये कहा दिया गया है कि अभी जो मेडिकल रिपोर्ट्स हैं उसके अनुसार देखा जाए तो mukhtar ansari इतना लंबा सफर तय नहीं कर सकते, इसीलिए हम उत्तर प्रदेश की पुलिस को नहीं दे रहे हैं mukhtar ansari को।
देखिए, बड़े दुख की बात है कि आज फिर आप बहाना दे रहे हैं। आज आप फिर सुप्रीम कोर्ट ने जो कहा है उसकी बात को नामंजूर कर कर अपने नए षड्यंत्र कर रहे हैं। और यकीन मानिए इसके पीछे बहुत बड़ी कहानी है, क्योंकि कहीं ना कहीं वो ये बात जानते हैं कि जिस दिन उन्होंने mukhtar ansari को उत्तर प्रदेश की पुलिस को या सरकार को दे दिया ना, उस दिन बहुत सारे भांडे फूटेंगे Congress party के। जितने Congress के बड़े दिग्गज नेता इन्वॉल्व थे ना mukhtar ansari को बचाने के लिए, उसकी जेल में उसको सपोर्ट करने के लिए, उसको पैसा भिजवाने के लिए, उसका सारा समर्थन करते थे, जो पर्दे के पीछे से होता था, जिस दिन उत्तर प्रदेश की पुलिस सवाल करेगी ना mukhtar ansari से, तो वो चुटकियों में सवालों का जवाब देगा। और यही डर है विकास दुबे का भी, जितना समर्थन था समाजवादी party से, Congress party का, उसके लिए भी लोगों को यही डर था, इसीलिए वो चाह रहे थे कि वो पकड़ा ना जाए और उनको पॉलिटिकल नेताओं ने कुछ समर्थन भी दिया, चाहे सपा के हों चाहे Congress के हों। आज यही हो रहा है। और ये सिर्फ mukhtar ansari नहीं है, जितने लोग, जितने उग्रवादी और आतंकवादी जैसे लोग यहाँ जेल में बंद हैं ना, जिन्होंने ये काम करे, सबको बचाया जाएगा, क्योंकि इन्होंने जो कांड करे हैं, जो जनता को लूटा है, जितने इन्हें घोटाले घपले करे हैं, ये सब Congress की सरकार में हुए। और इन लोगों ने तब से लेकर अब तक और कितने घोटाले कर दिए होंगे, इसका सारा भांडा फूटने के लिए mukhtar ansari का मुंह खुलवाना बहुत जरूरी है। जाहिर सी बात है कि Punjab पुलिस तो करेगी नहीं, क्योंकि वो तो खुद Congress की है। तो अगर इन्हें डर नहीं लगता तो ये आज नहीं पहले कभी भी दे चुके होते।
मैम जिस तरीके की हरकतें अभी कैप्टन अमरिंदर सिंह की सरकार की तरफ से या फिर इनकी पुलिस की तरफ से की जा रही हैं, इन सारी चीज़ों को लेकर सोशल मीडिया पे इन लोगों की फजीहत हो रही है, तमाम तरीके के क्वेश्चन है जो प्रियंका वाड्रा से पूछे जा रहे हैं, पर अभी तक इन सारे रिलेटेड इनसे कोई जवाब अभी तक मिला नहीं है इस party से।
तो जाहिर सी बात है ना, वो खुद आके थोड़ा ना Priyanka Gandhi Vadra या Rahul Gandhi या Sonia Gandhi आकर ये बोल देंगे कि नहीं जी हमारे भांडे फूट जाएंगे, जो हमारे काले चिट्ठे हैं वो जनता के सामने आ जाएंगे, इसीलिए हम उत्तर प्रदेश की पुलिस को नहीं सौंपना चाहते। क्योंकि उन्हें पता है कि उत्तर प्रदेश की जो पुलिस है ना, वो निष्पक्ष जांच करेगी, वो Punjab पुलिस की तरह उनका ध्यान नहीं रखेगी। उनको फ्रिज से निकला हुआ गर्मियों में ठंडा पानी, एसी जैसी सुविधा, फाइव स्टार वाला उनके साथ जो बर्ताव हो रहा है, Punjab पुलिस जो कर रही है, Punjab की जेल में जो हो रही है mukhtar ansari के साथ, जो वो डिजर्व भी नहीं करते, ऐसा काम नहीं करेगी। और जिस दिन मुंह खुलेगा तो उनके सारे काले चिट्ठे खुलेंगे, तो उन्हें कहीं ना कहीं डर है। नहीं तो आप आज नहीं तो कल आप सवाल का जवाब देते ना, ये आज की चुप्पी थोड़ी ना है। सुप्रीम कोर्ट ने अब आपको बोल दिया, आप तब थोड़ा ना चुप्पी साध रहे हो, आप तो शुरू से साध कर बैठे हो। क्योंकि जब तक आप लोग mukhtar ansari को अपने काबू में रखोगे, उसे पकड़ कर रखोगे, उसके कनपटी पे कहीं ना कहीं ये रखोगे कि नहीं आपको जाकर हमारे बारे में नहीं बोलना, तो आप सुरक्षित हो क्योंकि आपकी सरकार है। आपको यही तो डर है, जिस दिन Bharatiya Janata party की सरकार सवाल जवाब करेगी उस दिन आप कटघरे में खड़े हो जाओगे। ऑलरेडी आप लोग इतने कटघरे में खड़े हो, चाहे चाहे रॉबर्ट वाड्रा जी हों, चाहे प्रियंका गांधी के भाई Rahul Gandhi जी हों, ऑलरेडी इतने सारे मैं कहूँगी जो घपले इन्होंने किए हैं उसमें इन्वॉल्व है, और अगर खुलते जाएंगे तो जनता इनको सड़क पर उतरना, इनका चलना बंद कर देगी।
हमेशा इस तरीके का जब गैंगस्टर, जैसे कि कोई भी गैंगस्टर हो, जब एक गैंगस्टर की हमला की बात आती है तो हमेशा Congress की तरफ से उसे बचाने की कोशिश क्यों की जाती है। अभी जैसे कुछ देर पहले आपने विकास का नाम लिया, विकास दुबे का नाम लिया, जब उसका इनकाउंटर हुआ था, जब उसकी मृत्यु हो गई थी, जब उसे मार दिया गया था, तो उस टाइम पे भी Congress की तरफ से काफी सारे सवाल उठाए गए थे।
बिल्कुल सही बात है, और ये इन्होंने अभी से, मैं वही कह रही हूँ कि ये अभी से नहीं करा, इनके जितने भी मैं कहूँगी जो प्लान्स रहे हैं, जो सीक्रेट डिसीजंस रहे हैं, जो सीक्रेट घोटाले रहे हैं, जो सीक्रेट कुछ ऐसी संपत्ति है जिसका जरिया विकास दुबे और अंसारी जैसे लोग रहे हैं, इस जरिए को छुपाने की बहुत बड़ी बहुत बड़ा षड्यंत्र है और कथा रच, रची गई है। इस कथा को आज छुपाने के लिए आप लोग सामने आने की कोशिश भी नहीं कर रहे हो, और आप ये भी चाहते हो कि आप लोगों का मुंह छुपा रहे, आपके मुंह पर कालक ना पोती जाए, इसीलिए आप लोग अपने आप को बचा रहे हैं। हमेशा इन लोगों को आप लोग बचाने की कोशिश इसलिए करते हो क्योंकि ये आपके कहीं ना कहीं अंडरवर्ल्ड डॉन से जो आपका पैसा आता था, अंडरग्राउंड जो आपका पैसा आता था, जो पैसा छुपाया जाता था, ब्लैक और व्हाइट किया जाता था, वो सेंट्रल गवर्नमेंट जो उस समय की होती थी, यूपी की सरकार, आप लोगों ने इन लोगों के जरिए कराया। नहीं तो ना ही आप विकास दुबे को बचाने की कोशिश करते, और जब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया ना ही आप उनकी बात को नकारते। ये जो बहाने हैं ना कि उसकी तबीयत खराब है, उसकी तबीयत ठीक नहीं, जब आप फाइव स्टार वहां पे जो प्रबंध है उनको जेल में दे सकते हो, तो यकीन मानिए Punjab से उत्तर प्रदेश बहुत दूर नहीं है, उसको उसी प्रकार लाया जाएगा कि उसको कोई दिक्कत ना हो। और अगर लाने के बाद आपको, आप दोनों जगह फंस रहे हैं, अगर आप ये सोचते हैं कि उसका एनकाउंटर हो जाएगा, वो भागने की कोशिश करेगा, तो भी आप फंसते हैं कि आपको एनकाउंटर से बचाना है, और अगर आप ये सोच रहे हैं कि वो मुंह खोलेगा तो भी आप फंस रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं आप अपने आप को ही बचा रहे हैं, mukhtar ansari को बचा नहीं रहे हैं।
मैम यहाँ पे अगर हमने विकास दुबे की बात की तो यहाँ पे विकास दुबे की बात ये भी है कि विकास दुबे के साथ जिस तरीके की चीज़ें घटना हुई और वो जिस तरीके से मारा गया, उसको लेकर भी Congress और तमाम पार्टियों की तरफ से ये चीज़ें उठाई गई कि जो योगी सरकार है वो ब्राह्मण विरोधी है और वो ब्राह्मण था, इस तरीके की बातें भी हो रही थी उस टाइम पे।
बड़ी शर्म की बात है कि हर जगह से आप लोग धर्म को लेके आ जाते हैं। अगर mukhtar ansari का एनकाउंटर कभी हो गया होता तो आप कहते हैं मुसलमानों की विरोध करती है, अभी विकास दुबे के साथ हो गया तो आप कह रहे हैं कि ब्राह्मण के साथ ऐसे करते हैं, कल आप दलितों के बारे में बोलेंगे, कभी आप जैन और बौद्ध, कभी आप सिख के बारे में बोल रहे हैं क्योंकि किसान आंदोलन चल रहा है। तो ये क्या, आप लोग तो धर्म ला रहे हैं, फिर आप कहते हैं कि नहीं हम लोग तो हिंदू परस्त हैं या मुसलमान परस्त हैं। मुझे बताइए ना, धर्म को ला कौन रहा है? विकास दुबे अगर दलित होता, विकास दुबे अगर मुसलमान होता तो आप दलित या मुसलमान कार्ड खेल लेते। अव्वल तो बात यह है कि विकास दुबे का कोई भी धर्म हो, कोई भी जाति हो, उसको इसलिए मारा गया क्योंकि वो भागने की कोशिश कर रहा था। mukhtar ansari अगर गलत है और कल भागने को कोशिश करता है तो उसको भी मारा जाएगा। फिर आप कहेंगे मुसलमान परस्त है। इस बात से तो ये बात स्थापित, मैं कहूंगी जनता के सामने बिल्कुल आगे जब विकास दुबे का एनकाउंटर हुआ कि हमारी Bharatiya Janata party की सरकार किसी में भेदभाव नहीं करती, उसने ये नहीं सोचा कि वो गैंगस्टर हिंदू है तो उसे बचा लिया जाए, वो ब्राह्मण है, हिंदू है पर गैंगस्टर था, इसीलिए उसको भी मारा गया क्योंकि वो गैंगस्टर था, ना कि इसलिए कि वो ब्राह्मण था।
मैम यहाँ पर अगर आपने योगी सरकार की बात की है, Yogi Adityanath जी की बात की है, तो यहाँ पर उनको लेकर तमाम तरीके की चीज़ें होती रहती हैं और अभी ये भी चीज़ें सोशल मीडिया पे देखने को आ रही हैं कि अभी कुछ दिन पहले की बात है कि Yogi Adityanath को धमकी दी जा रही थी, नंबर्स पे कॉल करते हुए ये कहते हैं कि योगी तुम्हारा मरना निश्चित है, इस तरीके की धमकियां आने लगी हैं।
देखिए, जब जब हिंदुस्तान में विकास का काम होगा ना, जब जब एक ऐसा ब्लंडर इन लोगों को लगेगा Congress के खिलाफ हो रहा है, ब्लंडर इन द सेंस कि Congress को ये लगेगा कि उनके पैरों तले जमीनें खिसक रही हैं क्योंकि उनकी जितने काले चिट्ठे थे वो खोले जा रहे हैं, तब तब वो ऐसे गंदी और गलीच बातें करेंगे। ये कोई नई बात नहीं है। उन्होंने अमित शाह जी के लिए बोला हुआ है, Narendra Modi जी के लिए बोला हुआ है, अब योगी जी के लिए बोल रहे हैं, क्योंकि जो जो आपके काले चिट्ठे लेकर आएगा, आपके चेहरे से मुखौटे उतार देगा, उसको आप बोलेंगे मारने की धमकी दे देंगे और उसको आप कह देंगे कि मारा जाएगा। क्यों मारा जाएगा? क्योंकि आपके बारे में सच्चाई जो है वो जनता को बता रहा है, क्योंकि आपके बारे में जितने आपने घोटाले करे हैं वो जनता को बताया जा रहा है, क्योंकि आप गैंगस्टर को बचा रहे हैं वो जनता को बताया जा रहा है, क्योंकि आप सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं मान रहे हैं वो आपका मुखौटा जनता को दिखाया जा रहा है। ये ये जो सच्चाई है ये जनता के सामने योगी जी, Modi जी, अमित शाह जी जब रखते हैं ना, तो इनके पैरों तले जमीन खिसक जाती है और उस जमीन के खिसकने की वजह से उनके मुंह से ना थरथराती हुई आवाज निकलती है, जिन आवाजों में ये लफ्ज होते हैं। तो शर्म आनी चाहिए Congress party की सरकार को जहां जहां भी है, और पूरी party को और अध्यक्षा को और इनके जो सो कॉल्ड अध्यक्ष भी हैं Rahul Gandhi जी को भी, कि ये निरंतर उन लोगों का समर्थन करते आए हैं जिन्होंने हिंदुस्तान के विकास में अड़ंगे डाले, जिन्होंने हिंदुस्तान की जनता को मारा, लूटा और खसोटा। आज अगर आप उनका समर्थन कर रहे हैं ना, और फिर आपको आग लग जाती है, मिर्ची लग जाती है जब आपको देशद्रोही कहा जाता है, नमक हराम कहा जाता है, इसीलिए कहा जाता है क्योंकि आप लोग अपने आप को स्थापित कर चुके हैं उस प्रकार।
मैम, अगर हमने उत्तर प्रदेश की पुलिस की बात की है तो उत्तर प्रदेश की जेल में ही है अभी आम आदमी party के विधायक सोमनाथ भारती, जिन्होंने अभी Yogi Adityanath जी के लिए गाली दी थी और उन्होंने ये कहा था, उन्हें धमकी दी थी और कहा था कि Yogi Adityanath का मरना निश्चित है। तो आज वो जेल में है और आम आदमी party का कोई भी नेता आज उन तक मिलने नहीं पहुंचा। तो ये किस तरीके का दहशत है यूपी उत्तर प्रदेश की पुलिस को लेकर इन लोगों के बीच?
होनी भी चाहिए ना, ये दहशत तो हर एक व्यक्ति में होनी चाहिए कि आप सिटिंग मुख्यमंत्री के बारे में इस तरह की बात बोल देंगे। मैं कहूंगी आम आदमी के बारे में भी आप इस प्रकार की बात तो जरा बोल के दिखाइए कि आपको मार दिया जाएगा, आपको धमकी देने कौन है आप? आप गुंडे हैं, मवाली हैं। और भारती साहब ने तो दिखाया है कि उन लोगों ने ऐसे काम करे हैं। आम आदमी party ने तो निरंतर ऐसा कार्ड खेलने की कोशिश करी है कि पर्दे के पीछे से ये मारने की धमकी भी दे जाते हैं और जनता को बरगला के झूठ बोल के सिंपैथी भी आप लेने की कोशिश करते हैं। ऐसे लोगों को जेल के अंदर ही होना चाहिए और मैं तो कहती हूँ ता उम्र जेल के अंदर होना चाहिए, क्योंकि ये युवाओं को, आज की जनता को, आज के युवाओं को क्या प्रेरणा देना चाहते हैं कि अगर आप किसी की बात से सहमत नहीं हैं, आप बोल सकते हैं आप सहमत नहीं है, लोकतांत्रिक देश है, लेकिन आप ये कहेंगे कि मार दिया जाएगा तो आपकी परवरिश कैसी है, आपकी party की विचारधारा कैसी है और क्या विचारधारा आप आने वाली जनरेशन और पूरे देश की और अपनी Delhi की जनता को देंगे। आज वो जेल में है और जितने लोग ऐसे मारने की धमकी देते हैं उन्हें जेल में होना चाहिए और ये दहशत हर एक व्यक्ति में होनी चाहिए। ये फेलियर था Congress party का कि वो लोग ये दहशत नहीं बना पाए कि अगर किसी के बारे में अगर आप गलत बोलोगे तो आप जेल नहीं जाओगे, अगर आप धमकी दोगे तो आप जेल नहीं जाओगे, क्योंकि आप खुद बोलते थे। बहरहाल हम लोग नहीं बोलते। Bharatiya Janata party की सरकार हो, नेता हो, कोई भी इस तरह के ना बयान देती, ना इस तरह की घटिया और गलीज धमकियां देती। इसलिए हम सर ऊंचा करके ऐसे लोगों को जेल के भीतर डालते हैं और डालना जरूरी भी है।
धन्यवाद मैम।